Hello everyone, welcome to Topper Brains. आज हम लोग चैप्टर 5 Bravo Amir Agha का स्टोरी पढ़ेंगे। इसमें दो फ्रेंड्स के बारे में दिखाया गया है, आमिर हैं और हुसैन हैं। और इस चैप्टर का जो थीम है वो है स्पोर्ट्स। इसमें एक गेम के बारे में दिखाया गया है और वो गेम है काइट फ्लाइंग। हम लोगों ने देखा है कि हम लोग काइट फ्लाइंग का गेम हम लोग खेलते हैं हमेशा, और आसमान में बहुत सारे काइट्स होते हैं, एक दूसरे को कट करते हैं, फाइट होता है, और जो लास्ट में जो वन एंड ओनली काइट आसमान में बच जाता है वही विनर होता है। तो इसी तरह का स्टोरी इसमें ब्यूटीफुल स्टोरी को दर्शाया गया है आमिर आगा के स्टोरी में। और आप लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि जब भी हम लोग कोई स्पोर्ट्स खेलते हैं या कोई टूर्नामेंट में भाग लेते हैं, हम लोग खेलते ही हैं हमेशा क्रिकेट का, फुटबॉल का टूर्नामेंट, तो जब तक हम लोग जीत नहीं जाते हैं तब तक हम लोगों को चैन नहीं आता। हम लोग पूरा कोशिश करते हैं, जान लगा देते हैं जीतने के लिए, और ख़ास करके तब जब हम लोगों को और 5 रन चाहिए होते हैं क्रिकेट में और 3 रन चाहिए होते हैं और विकेट काफ़ी डाउन हो गया रहता है, लास्ट विकेट है या फिर 2 विकेट ही बचा है और ओवर भी ख़त्म हो रहा है, तो हम लोग सोचते हैं कि अरे यार 2-3 रन और बचे हैं, थोड़ा सा टिक के खेलते हैं और ध्यान से खेलते हैं, आउट नहीं होते हैं तो हम लोग मैच जीत जाएंगे यार, पूरा ट्रॉफी जीत जाएंगे, पूरा नाम होगा मोहल्ले में, पूरा सोसाइटी में, स्कूल में, कॉलेज में, तो कितना मज़ा आएगा। तो उस थिंकिंग को हम लोग पहले ही, मतलब वो जीतने के टाइम वो सोचते हैं जीतने से पहले, और पूरा जान लगा देते हैं जीतने के लिए। वैसे ही फुटबॉल में भी एक गोल बाकी रहता है, चाहिए अगर एक गोल, तो हम लोग जी जान लगा करके अच्छे से कोशिश करते हैं कि हम लोग कैसे भी करके जीत लें। उस समय हम लोग ये नहीं देखते हैं कि क्या समय हो रहा है, अंधेरा हो जा रहा है, शाम हो जा रहा है, सूरज ढल जा रहा है, ठंड लग रही है, कुछ खाने के लिए बन रहा है, घर जाना होगा, टाइम बहुत हो गया, ये सब हम लोग देखते ही नहीं है। फिर फिर हम लोगों को उस टाइम में जीत चाहिए, सिर्फ हम लोगों को गेम में जीत चाहिए होता है। तो वैसा ही कुछ स्टोरी है इसमें। आमिर आगा भी फ्लाइट काइट को फ्लाई कर रहा होता है और वो जीतने के काफ़ी करीब होता है, इसलिए वो गेम को छोड़ करके भागता नहीं है, जाता नहीं है, और वो काइट फ्लाइंग करता ही रहता है लास्ट लास्ट मोमेंट तक। और अंत में क्या होता है वो हम लोग स्टोरी में देखेंगे। आप वीडियो को स्किप मत कीजिए और पूरा देखिए, तभी आपको समझ में आएगा अच्छे से। तो हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, जिसमें काइट फ्लाइंग को प्रमुखता से दिखाया गया है, बहुत अच्छे से दिखाया गया है। I hope कि आप लोग भी काइट फ्लाइंग करते होंगे, खास करके मकर संक्रांति के टाइम पे, जो अभी जनवरी में आने ही वाला है, फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं, क्या होता है इसमें देखते हैं। Up and down the streets kite runners were returning triumphantly.
Their captured kites held high. काफ़ी बच्चे जो हैं स्ट्रीट में, रोड में दौड़ते हुए, ऊपर नीचे करते हुए, भागते हुए आ रहे हैं। ये लोग कोई और नहीं, काइट रनर्स हैं, जो काइट पतंग जो उड़ता है और वो कट जाता है तो उसके पीछे बच्चे भागते हैं उसको लूटने के लिए, और लूट लेने के बाद वो स्ट्रीट में उसको लहराते हुए, हाथों के ऊपर अपना पतंग को लहराते हुए, मतलब पूरे जोश के साथ, ट्रियम्फेंटली, खुशी से भर भर करके वो लोग दिखाते हुए आते हैं जोश के साथ। They showed them off to their parents, their friends, और वो अपने पेरेंट्स को भी वो पतंग, लूटे हुए पतंग दिखाते हैं और अपने फ्रेंड्स को भी दिखाते हैं proudly. But they all knew the best was yet to come, लेकिन उन लोगों को ये पता होता है कि जो अभी और भी अच्छा होने वाला है। The biggest prize of all was still flying, क्योंकि अभी तो इतने सारे ही पतंग कटे कट करके गिरे हैं जो हम लोगों ने लूट लिया है, लेकिन अभी जो मेन पतंग है जो आसमान में उड़ रहा है, जो बाकी लोगों को काट रहा है, वो पतंग तो अभी आसमान में उड़ ही रहा है। अभी तो बिगेस्ट प्राइज बाकी है, अभी तो वो पतंग कटना बाकी है, अभी पूरा गेम बाकी है। I sliced a bright yellow kite with a coiled white tail. और आमिर आगा के, आमिर आगा यहाँ पे बोल रहा है कि I sliced a bright yellow kite with a coiled white tail. एक मैंने ऐसा पतंग को काटा जिसके, जिसका जो पूंछ है, जिसका टेल है वो कॉइल्ड है, ऐसा घुमा घुमा टेल है, ठीक है, ऐसा पतंग है और उसका जो टेल है वो ऐसा घुमा घुमा कर्ल्ड है। It cost me another gash on the index finger and blood trickle down into my palm. और इस पतंग को काटने के लिए मुझे भारी कीमत चुकानी पड़ी। कैसे? मेरा हाथ कट गया उस धागे के मांझे से। उस पतंग को काट काटने के दौरान जब मैं धागा को खींच रहा था तो उस धागे के मांझे से, क्योंकि मांझा बहुत तेज होता है और उससे हाथ कटने का काफ़ी डर होता है, तो आमिर का हाथ जो है वहाँ पे हथेली जो है वो कट गया। I had Hasan hold the string and suck the blood dry, blotted my finger against my jeans. और मैंने धागा को हसन को पकड़ाया, हसन मेरा दोस्त वहीं पे था, हसन को पकड़ाया और मैंने ब्लड को रोकने के लिए अपने जीन्स में अपने फिंगर को रब कर दिया, मतलब सोखने के लिए। विद इन अनदर आवर, एक घंटे बाद ही, the number of surviving kites dwindled from maybe fifty to a dozen. एक घंटा होते होते जितना भी काइट्स उड़ रहा था ऊपर में, लगभग पचास काइट, लगभग पचास काइट पहले उड़ रहा था और अब सिर्फ कट कट करके सिर्फ एक डजन बच गया, मतलब सिर्फ बारह काइट्स ही आसमान में अब बच गए हैं, सारे कट करके गिरने लगे हैं। I was one of them.
I had made it to the last dozen, और मैं अभी भी बचा हुआ हूँ, मेरा काइट अभी भी, ये जो बारह एक डज़न काइट ऊपर में उड़ रहा है उसमें से मेरा भी एक काइट है। तो मैंने ये सारे मेहनत से, कोशिश से इसको बरकरार रखा है, मेरे मेहनत के वजह से मेरा काइट अभी भी उड़ रहा है। I knew this part of the tournament would take a while because the guys who had lasted this long were good. They wouldn't easily fall into simple traps like the old lift and dive, Hasan's favourite trick. और यहाँ पे आमिर कह रहा है कि मैं इस गेम के पार्ट को, मुझे पता है टूर्नामेंट में ये जो पार्ट है ये थोड़ा अब समय लेगा, क्योंकि अभी जो बारह, अभी जो एक डज़न काइट ऊपर में बच गया है, जो लड़के अभी बच गए हैं जिनका काइट उड़ रहा है, ये लड़के खिलाड़ी हैं। इन लड़कों को अच्छा नॉलेज है काइट फ्लाइंग का, तभी ये लोग बच गए हैं। जिन लोगों को नॉलेज कम था काइट फ्लाइंग का, वो लोगों का काइट जो है वो कट चुका है। और ये लोग इतने आसानी से हार नहीं मारेंगे और आसान जाल में नहीं फंसेंगे सिंपल ट्रैप्स में। सिंपल ट्रैप्स का मतलब, सिंपल ट्रैप्स वो होता है lift, old lift and dive, मतलब जब हम लोग पतंग को खींच करके थोड़ा ऊपर उठाते हैं और फिर पतंग डाइव करता है नीचे की ओर और दूसरे पतंग को काट देता है। तो ये पुराना टेक्निक है जो हसन का फेवरेट ट्रिक है। लेकिन इस ट्रिक से ये खिलाड़ी जो अभी बचे हुए हैं बारह, ये लोग हार नहीं मानने वाले, इनको सब पता है ये, ये ट्रिक कैसा है। By three o'clock that afternoon tufts of cloud and drifted in and the sun had slipped behind them. तीन बजते हैं, दोपहर के तीन बजते बजते जो बादल है वो आपस में एक दूसरे के सामने गुच्छा की तरह बन जाते हैं और सूरज जो है उनके पीछे छिप जाता है। मतलब बादल जैसा मौसम हो जाता है और ऊपर में आसमान में बादल छा जाते हैं। शैडोज स्टार्टेड टू लेंथन, और हमारा जो परछाई है वो लंबा होने लगता है। तब हमें समझ में आता है कि शाम होने लगा है, सूरज ढलने लगा है। The spectators on the roofs bundled up in scarves and thick coats. और जो स्पेक्टेटर्स हैं, जो लोग हैं, जो क्राउड है हमारे छतों में चारों ओर, सब सब अपने अपने छत पे खड़े रहते हैं उस टाइम पे, और सब कोई स्कार्फ्स लगाए हुए हैं और मोटे कोट्स पहने हुए हैं। We were down to a half dozen and I was still flying. We were down to a half dozen, हम लोग अब हाफ डजन तक बच गए हैं। अब सिर्फ हाफ डजन काइट्स ही आसमान में बच गए हैं, मतलब छः, सिर्फ छः काइट्स ही अब आसमान में बचे हैं, बाकी सब कट चुके हैं। And I was still flying, और मैं अभी भी उड़ा उड़ रहा हूँ, मतलब मेरा काइट अभी भी उड़ रहा है इन छः में। माई लेग्स एक्ड, मेरे पैरों में दर्द होने लगा, ached. And my neck was stiff, और मेरा गला जो है वो पूरा पकड़ लिया है, गला जो है पूरा अकड़ गया है ऊपर आसमान को देखते देखते। जब हम लोग जनरली काइट को फ्लाई कराते हैं, काइट को उड़ाते हैं, तब हम ऊपर देखते ही रहते हैं कंटिन्यूअसली, तो और हम अपना नज़र नहीं हटाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें लगता है कि नज़र जैसे ही हटाएंगे कोई दूसरा पतंग आकर के हमारा पतंग को काट देगा। तो ऊपर देखते देखते नेक जो है, गला भी पूरा टाइट हो गया है।
But with each defeated kite hope grew in my heart. और जैसे जैसे एक एक काइट गिरता जा रहा है, एक एक काइट कटता जा रहा है, मेरा जो होप है, मेरा जो आशा है मेरे दिल में, वो बढ़ता जा रहा है, जीतने का आशा। Like snow collecting on a wall one flake at a time. जिस तरह से दीवार पे स्नो, जो स्नो फॉल होता है, स्नो जमा होते जाता है धीरे धीरे करके, उस तरह से मेरे दिल में भी जीतने का खुशी जो है वो बनते जा रहा है। My eyes kept returning to a blue kite that had been wreaking havoc for a last for the last hour. मेरा नज़र उस ब्लू काइट के ऊपर है जो पिछले एक घंटे से तबाही मचाए हुए हैं। हैवक, तबाही क्या मचा रहा है, क्योंकि वो ब्लू काइट जो है बहुत अच्छे से उड़ रहा है, बहुत तकनीक से उड़ रहा है और बाकी जो पतंग है उसको काट रहा है। तो ये ब्लू काइट जो है ये बहुत शक्तिशाली काइट है जिसके ऊपर आमिर का नज़र है अब। How many has he cut, I asked. Aamir पूछ रहा है कि कितना पतंग अभी तक ये काट चुका है। I counted eleven, Hasan said. तो हसन बोल रहा है कि मैंने तो इलेवन ही काउंट किया है। Do you know whose it might be, तुमको क्या पता है कि ये सब किसका है जो पतंग ये ब्लू काइट काटा है। Hasan clucked his tongue and tipped his chin. That was a trademark Hasan gesture, meant he had no idea. तो हसन क्या बोलता, हसन को पूछा आमिर की तुमको पता है कि ये जो इतना पतंग काटा है वो पतंग किसके थे। तो हसन जो अपना जीव को मतलब क्लग्ड करता है, जैसे ऐसे हम लोग नहीं करते हैं, पता नहीं हमें है, जब हम लोगों को कुछ आंसर पता नहीं होता हम लोग बोलते हैं जाने दो। तो ऐसा ही हसन करता है, जो उसका ट्रेडमार्क ट्रेडमार्क उसका निशानी है कि अब उसको आइडिया नहीं है, वो कहना चाह रहा है कि मुझे कुछ नहीं पता इसके बारे में किसका है वो पतंग। The blue kite sliced a big purple one and swept twice in big loops. Blue kite क्या करता है, स्लाइस करता है एक बिग पर्पल, एक बिग पर्पल कलर का जो पतंग है उसको स्वाइप करता है और दो बार उसको बड़ा बड़ा लूप बना करके घुमा कर कैसे फंसाता है पर्पल कलर को, big kite. Ten minutes later he had he had cut another two. दस मिनट बाद ही वो जो ब्लू काइट है वो दो दो काइट को और कट कर देता है। Sending hordes of kite runner runners racing after them. और जब वो काइट्स कट हो रहे हैं तो पूरा क्राउड्स, बच्चे जो हैं, होर्ड्स, नीचे जो बच्चे हैं, लोग हैं, वो कटे हुए काइट्स को लूटने के लिए दौड़ रहे हैं। After another thirty minutes only four kites remained. और अगले तीस मिनट तक सिर्फ अब चार काइट्स आसमान में बचे हुए हैं। And I was still flying, और मैं अभी भी हवा में उड़ रहा हूँ आसमान में। It seemed I could hardly make a wrong move as if every gust of wind blew in my favour. मतलब अभी आमिर बोल रहा है कि मैं अब कोई गलती करने ही वाला नहीं हूँ, क्योंकि अभी हवा भी वैसा बह रहा है जैसा मुझे चाहिए, हवा भी वैसा ब्लू हो रहा है आसमान में, ब्लो हो रहा है जैसा मुझे चाहिए, तो अभी मैं कोई गलती नहीं करने वाला हूँ।
क्योंकि अब चार ही काइट ऊपर बचे हुए हैं। I had never felt so in command, so lucky it felt intoxicating. और मुझे बहुत लकी फील हो रहा है कि मैं इतने दूर तक आ गया हूँ, अभी चार ही पतंग बचे हुए हैं और मतलब मुझे और कुछ सूझ नहीं रहा है मुझे इसके अलावा। इंटॉक्सिकेटिंग का मतलब है making one feel excited so that one can not think clearly, मतलब इतना मतलब वो पागल हो गया कि कुछ और उसको सूझ नहीं रहा। I didn't dare look up to the roof, मैं रूफ के तरफ, छत के तरफ देखने का हिम्मत भी नहीं कर पा रहा हूँ। मुझे मतलब अब अपने पतंग से आसमान से नज़र हटाने का मन ही नहीं कर रहा है, क्योंकि मुझे डर लग रहा है कि हटाऊंगा तो कोई मिस्टेक हो जाएगा। Did don't dare take my eyes off the sky, I had to concentrate, play it smart. और मुझे अच्छे से खेलना है, स्मार्ट वे में खेलना है, नहीं तो थोड़े भी मिस्टेक करूँगा तो मेरा पतंग को है कोई काट देगा, या ब्लू जो काइट है वो काट देगा। Another fifteen minutes and what had what had seemed like a laughable dream that morning had suddenly become reality. और ऐसा लग रहा था जैसा कोई खुशनुमा सपना जो है वो पूरा होने जा रहा था। It was just me and the other guy, the blue kite. और अब आसमान में, क्योंकि आसमान में अब सिर्फ मैं मतलब आमिर और वो जो ब्लू काइट वाला लड़का है वो है, वो बच गया, सिर्फ दो। अब दोनों के बीच मुकाबला है, जो जिसको काट देगा वही विनर होगा, कट जाएगा जो वो हार जाएगा। The tension in the air was a taut as the glass string I was tugging with my bloody hands. और आसमान में टेंशन जो है एयर में बहुत बढ़ चुका है, बहुत टाइट टेंशन हो गया है। और I was tugging with my bloody hands, और मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ और अपने ब्लडी हैंड से, हाथों से जो मेरा खून निकल रहा है, क्योंकि एक बार मेरा हाथ कट चुका है, और उस ब्लडी हैंड से मैं धागा को, स्ट्रिंग को खींच रहा हूँ। People were stomping their feet, clapping, whistling, chanting, बूवरेस बूवरेस, cut him cut him. लोग वहाँ पे चिल्ला रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं, सीटी मार रहे हैं, जोर जोर से एक साथ चैंटिंग कर रहे हैं कि बूबरेस बूबरेस, मतलब काटो उसको, काटो उसको। I wondered if Baba's voice was one of them. मैं सोच रहा था कि बाबा का भी वॉइस उनमें से एक होता। म्यूजिक ब्लास्टेड, और बहुत म्यूजिक भी हो रहा है। The smell of steamed mantu and fried pakora drifted from roof tops and open doors. छत पे सारे लोग खड़े हैं, शाम का समय हो चुका है, सूरज ढलने लगा है और सबके घरों में पकौड़ा और डिश बन रहा है, जहाँ छत के खुले दरवाजे से वो सुगंध आ रहा है। But all I heard, all I willed myself to hear was the thudding of blood in my head. But मुझे ये सब कुछ नहीं सूझ रहा है, पकौड़ा वकौड़ा कुछ नहीं, मेरे दिमाग में बस खून चढ़ा हुआ है जीतने का।
All I saw was the blue kite, बस मैं सिर्फ वो ब्लू काइट को देख रहा था। All I smelt was victory, और मैं बस विक्ट्री में जीत के बारे में सोच रहा था। सेल्वेशन, रिडेम्पशन, सेल्वेशन का मतलब जब, अम, कोई पाप करने से बचता है तब सेल्वेशन कहते हैं। रिडेम्पशन तब होता है जब कोई किसी के पाप से मुक्त होता है। तो ऐसा फील उस टाइम पे जो होता है वही फील अभी हो रहा है कि अब मैं शायद जीतने ही वाला हूँ। If Baba was wrong that there was a god like they said in school, then he had let me win. अगर बा-, बाबा जो कहते थे अगर वो गलत नहीं है कि भगवान है, स्कूल में भी कहा जाता था ऐसा, तो भगवान आज मुझे ज़रूर जिताएंगे। I didn't know what the other guy was playing for, maybe just bragging rights. मुझे पता नहीं कि वो जो ब्लू काइट वाला लड़का है वो किस लिए प्ले कर रहा है, किस लिए पतंग उड़ा रहा है, लेकिन हो सकता है वो अधिकारों के लिए कर रहा है। But this was my one chance to become someone who was looked at, not seen, listen to, not heard. But मेरे पास ये एक ही चांस है जीतने के लिए और लोगों के नज़र में आने के लिए, जिसको लोग जानते नहीं थे, जिसके लोग सुनते नहीं थे, जिसके बारे में लोगों को कुछ पता नहीं है। तो मैं जीत करके एक नाम कमा सकता हूँ। आमिर ऐसा कह रहा है। If there was a god, he, he would guide the winds, let them blow for me so that with a tug of my string I had cut loose my pain, my longing. और अगर भगवान है तो वो गाइड करेंगे विंड को कि मेरे अकॉर्डिंग वो विंड, वो हवा जो है वो बहे और मैं कट कर पाऊँ और अपने, अपना जो पेन है उससे भी मुक्त हो पाऊँ। मतलब अगर मैं जीत जाऊँगा तो ये जो कट हुआ है मेरे हाथ में ये कोई मैटर नहीं करेगा, जीत का खुशी ज़्यादा होगा। I had endured too much, come too far. अभी तक मैंने बहुत कोशिश किया, बहुत दम लगाया है और बहुत दूर तक आ गया हूँ। And suddenly just like that hope became knowledge. और अचानक से जस्ट लाइक that, वैसा जैसे होता है कि जो हमारा मन में आशा होता है वो एक नॉलेज बन जाता है। I was going to win, मैं अब जीतने ही वाला था। It was just a matter of when. It turned out to be sooner than later. A gust of wind lift, lifted my ni-, lifted my kite and I took the advantage. जैसे ही एक हवा का झोंका आया और मेरे पतंग को ऊपर उठाया तो मैंने वहाँ पे फ़ायदा उठाया, मैंने वहाँ पे मौका पे चौका मार दिया। Fed the string pulled up, और स्ट्रिंग को फेड किया, मैंने धागा को फेड किया, ढीला छोड़ा और फिर खींचा। Looped my kite on top of the blue one, और मेरा काइट जो है वो लूप बना लिया, गोल जैसा घूम करके ब्लू काइट के ऊपर में।
I held position, मैंने अपना पोजीशन पकड़ा रखा। The blue kite knew it was in trouble, और ब्लू काइट को पता था कि वो फंस गया है, वो ट्रबल में है, क्योंकि मैं जो है लूप बना करके मेरा काइट जो है ब्लू काइट के ऊपर आ गया है। It was trying desperately to manoeuvre out of the jam, और ब्लू काइट जो है पूरा कोशिश कर रहा था उस जैम से, उस प्रॉब्लम से बच निकलने का। But I didn't let by I didn't let go, लेकिन मैंने उसे बचने नहीं दिया। I held position, मैं अपना पोजीशन को टाइटली पकड़ा हुआ था। The crowd sensed the end was at hand, the crowd, crowd को पता चल गया था कि अब एंड आ गया है गेम का। द कोरस ऑफ, कोरस मतलब आवाज़ गूंज रहा था, कट हिम कट हिम, काटो काटो, ग्रीव लाउडर, बढ़ने लगा आवाज़, like Romans chanting for the gladiators to kill kill, जिस तरह से रोमन चैंट कर रहे थे ग्लैडियर्स, ग्लैडिएटर्स के लिए कि मारो मारो। You are almost there Amir Agha, almost there, Hasan was panting. <clears throat> Hasan भी कर रहा था कि अब तुमने कर लिया है, बस थोड़ा सा और है, हसन तुम जीत गए, हसन तुम जीत गए। पैंटिंग मतलब ब्रीदिंग क्विकली, बहुत तेज़ी से सांस ले रहा था हसन वहाँ पे एक्साइटेड होकर के, और वो आमिर का जो पतंग है वो ब्लू काइट को कट करने, करने वाला था और वहाँ पे वो कट कर भी दिया। Then the moment came, I closed my eyes and loosened my grip on the string. और वो मोमेंट, वो समय आ गया जब मैंने, अ, धागा का जो ग्रिप है उसको ढीला छोड़ दिया। It sliced my fingers again, और ये मेरा फिंगर को फिर से काट दिया। As the wind dragged it, जैसे ही वो धागा, अ, हवा से खींचा गया, पतंग खींचा गया, तो वो तेज धार बना करके मेरा हाथ को फिर से फिंगर को कट कर दिया। And then I didn't need to hear the crowd's roar to know, I didn't need to see either. और मुझे उसके बाद कुछ देखना नहीं था, कुछ सुनना नहीं था, क्राउड का रोर कुछ भी नहीं, क्योंकि मैं जीत चुका था। Hasan was screaming and his arm was wrapped around my neck. और हसन भी बहुत चिल्ला रहा था, चीख रहा था और बहुत एक्साइटेड था वो, और उसका हाथ जो है मेरे गले में था। और Bravo Bravo Amir Agha, और ब्रेवो तुम जीत गए, तुम जीत गए आमिर आगा। और आमिर आगा का यहाँ पे जीत हुआ इस स्टोरी में। एमसीक्यू हम लोग देखते हैं। The number of kites dwindled from about fifty, fifty to a dozen, fifty से पच-, एक डजन तक आ गया था। What according to the speaker was the biggest prize of all? Biggest prize क्या था इसमें? फ्लाइंग था, काइट था, पेरेंट्स था, फ्रेंड्स था। बिगेस्ट, अ, प्राइज जो था वो काइट्स था। Which of his fingers did the speaker end up? Index finger उसका कट गया था। According to Hasan how many kites had their opponent cut? Hasan के अनुसार ओपोनेंट ने कितने काइट कट कर दिए थे? इलेवन, नाइन, थर्टीन या फिफ्टीन?
इलेवन। हसन बोला था कि इलेवन तो मैंने गिन करके रखा है, इलेवन कट कर दिया है। तो चैप्टर अभी आप लोगों को कैसा लगा ये कमेंट करके बताइए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तभी आपको आने वाले वीडियोज़ और क्वेश्चन आंसर्स भी मिल पाएंगे। Thank you and have a nice day.